Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एजुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं आपकी Class: 11th की जो वोवन वर्ड्स बुक है, जो कि आपकी इलेक्टिव बुक है, उसके शॉर्ट स्टोरी सेक्शन का Chapter: 6, जिसका नाम है The Third and Final Continent। और उस Chapter का आज मैं कवर करने वाली हूँ पार्ट नंबर 3। इससे पहले मैंने पार्ट नंबर 1 एंड पार्ट नंबर 2 कवर किया है, और अगर आपने वो नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और देख के आइए, ताकि आप पार्ट नंबर 3 से लिंक कर पाएँ और समझ पाएँ आगे की स्टोरी। So let's begin with part number 3। अब हम यहाँ से पढ़ रहे हैं कि इस वक्त हमारे जो नरेटर हैं उनके पास उनकी वाइफ माला का लेटर आया था। कहाँ से? इंडिया से। और जिसको पढ़ के उनको कोई एज सच फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि उनके बीच में कोई ज़्यादा क्लोजनेस या इंटीमेसी नहीं है हस्बैंड वाइफ के जैसे। अब आगे का पढ़ते हैं कि लेटर आने के बाद क्या हुआ। A few days after receiving the letter, as I was walking to work in the morning, I saw an Indian woman on the other side of the Massachusetts Avenue wearing a sari with its free and nearly dra- uh, dragging on the footpath and pushing a child on a stroller. तो कहता है कि जब मेरे पास माला का ऐसी लेटर आया था और उसके कुछ ही दिन बाद, आ, मैंने देखा, मैं जब सुबह अपने काम के लिए निकला तो मैंने एक इंडियन वुमन को देखा जिसने जो मैसाचुसेट्स एवेन्यू, जो सड़क, अ, जहाँ पे वो रहते थे, वहाँ पे उन्होंने देखा कि साइड में एक हिंदुस्तानी औरत स्ट्रोलर पे, यानी इस तरीके से, अ, ये जो प्रैम होती है उसमें बच्चे को लेके घुमा रही थी साइड में, और उसने एक साड़ी पहनी हुई थी विथ इट्स फ्री, यानी जो पल्लू था उसकी साड़ी का बिल्कुल, अ, मतलब उसने फिक्स नहीं किया हुआ था, वो ज़मीन पे इस तरीके से घसरता हुआ, ड्रैग होता हुआ उसका पूरा पल्लू आ रहा था फुटपाथ पे जहाँ पे वो चल रही थी ये स्ट्रॉलर लेके। An American woman with a small black dog on a leash was walking to the other side of her. Suddenly the dog began barking. From the other side of the street, I watched as the Indian woman, startled, stopped in her path, at which point the dog leapt up and seized the end of the sari between its teeth. तो कहता है कि इस तरफ से इंडियन वुमन आ रही थी प्रैम में, स्ट्रॉलर में अपने बच्चे को लेके, उस तरफ से एक अमेरिकन वुमन आ रही थी एक ब्लैक कलर के डॉग को लेके, और ये जो रस्सी है डॉग की, इसको हम बोलते हैं लीश। कहता है, कहती, कहते हैं कि वो लीश में उसने रस्सी से, डोरी से पकड़ा हुआ था डॉग को। कहता है सडनली ये जो ब्लैक डॉग है वो उस इंडियन वुमन को देख के बार्क करने लग गया, ना भौंकने लग गया, और फिर बहुत ज़ोर से जाके उसने उस इंडियन वुमन की साड़ी का जो पल्लू है, कॉर्नर है, वो अपने टीथ में दबा लिया बहुत ज़ोर से। बेचारी इंडियन वुमन स्टार्टल्ड हो गई, थोड़ी सी देख के शॉक हो गई। The American woman scolded the dog, appeared to apologize and walked quickly away, leaving the Indian woman to fix her sari in the middle of the footpath and quiet her crying child. तो जो अमेरिकन वुमन थी उसने अपने डॉग को स्कोल्ड किया, यानी चिल्लाया कि लीव, छोड़ो। उसने ऐसे अपोलोजाइज किया कि सॉरी सॉरी सॉरी, और जल्दी से वहाँ से निकल गई।
और उसने उस इंडियन वुमन को बीच रास्ते में ही छोड़ दिया कि अपनी साड़ी अकेले फिक्स करते रहो, और वो बच्चा भी रोने लग गया था डॉग की आवाज़ सुन के। तो कहता है उस ऐसे छोड़ के चली गई इंडियन वुमन को कि अपनी साड़ी भी बीच रास्ते में फुटपाथ पे खुद फिक्स करो और बच्चे को भी, क्राइंग चाइल्ड को उसको चुप कराती रहो। She did not see me standing there and eventually she continued on her way. तो वो इंडियन वुमन ने मुझे देखा नहीं, बस फिर उसके बाद वो अपना निकल के चली गई। Such a mishap, I realized that morning, would soon be my concern. Mishap का मतलब क्या है? A bad luck. तो नरेटर कहता है इस तरीके का जो बैड लक इस बेचारी इंडियन वुमन के साथ हुआ, कहत-, कहता है ये मैंने कंसर्न करना शुरू किया, समझना शुरू किया कि ये जल्दी मेरे साथ भी हो सकता है, ऐसी बैड लक मेरे साथ भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि मेरी जो वाइफ है माला, वो साड़ी पहनती है, वो इंडियन है तो वो साड़ी पहनती है, तो वो जब यहाँ आएगी, कभी यहाँ वॉक करेगी तो हो सकता है ऐसे डॉग उसका भी पल्लू पकड़ ले। तो इस तरीके की बातें उसके माइंड में आ रही थी हमारे नरेटर की। It was my duty to take care of Mala, to welcome her and protect her. तो कहता है ये मेरी ड्यूटी थी कि मैं माला की केयर करूँ क्योंकि वो यहाँ इस नए देश में आ रही है, उसको वेलकम करूँ और उसकी, उसको प्रोटेक्ट करूँ मैं यहाँ पे। I would have to buy her her first pair of snow boots. तो कहता है मुझे उसको उसके पहले पेयर ऑफ स्नो बूट्स खरीद के देने पड़ेंगे क्योंकि यहाँ पे बर्फ़ गिरती है तो स्नो बूट्स पहनने पड़ते हैं। उसका पहला विंटर कोट भी मुझे यहाँ पे खरीद के देना है, ये मेरी ड्यूटी है। I would have to tell her which streets to avoid, which way the traffic came, tell her to wear her sari so that free end did not drag on the footpath. तो कहता है ये सब मुझे उसको बताना पड़ेगा कि कौन सी स्ट्रीट को आपको अवॉइड करना है क्योंकि यहाँ पे बहुत ट्रैफिक है, कौन सी स्ट्रीट में नहीं जाना है। उसको मुझे ये भी बताना पड़ेगा कि आपकी जो साड़ी का फ्री एंड है उसको यहाँ पे पिन अप करके रखो, नहीं तो कोई भी डॉग आके पकड़ सकता है फुटपाथ पे। A 5-mile separation from her parents, I recalled with some irritation, had caused her to weep. Weep का मतलब क्राई, रोना। तो कहता है फिर, फिर वो थोड़ा सा इरिटेट हो गया कि अरे वो इतना 5 मील दूर अपने माँ बाप से सात समुंदर पार यहाँ पे आके बैठेगी, फिर वो अपने माँ बाप को याद करेगी और फिर रोएगी। तो वो इसलिए इरिटेट होता है कि जब शादी के 6 दिन वो वहाँ पे था तो वो उधर मुँह करके बस रोती रहती थी, अपने पेरेंट्स को मिस करती रहती थी। तो कहता है फिर यहाँ आएगी फिर रोएगी, तो उसको कहीं ना कहीं उन चीज़ों को लेके इरिटेशन थी अपने माइंड में। Unlike Mala, I was used to it by all by then. Used to cornflakes and milk, used to Helen's visits, used to sitting in the bench with Mrs. Croft. The only thing I was not used to was Mala. तो नरेटर कहते हैं माला अभी यहाँ आई नहीं है, तो उनको वो अभी यहाँ पे इन सब चीज़ों की यूज टू नहीं हुई है, उसको आदत नहीं हुई है। कहता है मैं अब तक इन 6 हफ्तों में यहाँ पर मिल्क कॉर्नफ्लेक्स जो मैं खाता हूँ उसका यूज टू हो गया हूँ, हेलन आती है फालतू दिमाग खाती है उससे भी मैं यूज टू हो गया हूँ, मुझे आदत हो गई है कि बेंच पे मिसेस क्रॉफ्ट के साथ थोड़ी देर बैठना। कहता है मुझे इन सब चीज़ों की आदत हो गई है जो अभी तक माला को नहीं हुई है। सिर्फ मुझे एक चीज़ की आदत नहीं हुई है और वो आदत है माला, जो कि मेरी वाइफ है, उसको छोड़ के मुझे सब चीज़ की आदत हो गई है।
Nevertheless, I did what I had to do. I went to the housing office at MIT and found a furnished apartment a few blocks away with a double bed and private kitchen and bath for forty dollars a week. तो अब उसने कोई बात नहीं, अब उसको जो करना था उसने वो किया, क्योंकि अब उसकी वाइफ आ रही है और मिसेस क्रॉफ्ट के घर में कोई फीमेल्स आ नहीं सकती। तो अब क्या किया उसने, एमआईटी के ऑफिस के बाहर गया और उसको वहाँ से पता चला कि यहाँ पे एक वेल फर्निश्ड, फुल फर्नीचर से भरा हुआ एक अपार्टमेंट मिल रहा है फ्यू ब्लॉक्स अवे, यानी इस वक्त मिसेस क्रॉफ्ट के घर से थोड़े ही ब्लॉक्स दूर एक दूसरा अपार्टमेंट मिल रहा है, फुली फर्निश्ड है, वहाँ पे उसको डबल बेड भी मिल जाएगा, एक प्राइवेट किचन भी मिल जाएगा, प्राइवेट बाथरूम भी मिल जाएगा, और यहाँ पे उसको वीक के, एक हफ्ते के फोर्टी डॉलर्स देने, मिसेस क्राफ्ट के यहाँ एट डॉलर्स हफ्ते के, यहाँ पे फोर्टी डॉलर्स अ वीक देने। फिर भी उसने कहा चलो ठीक है, मेरी वाइफ आ रही है, अच्छे घर में रहेंगे। One last Friday I handed Mrs Croft eight one dollar bills in an envelope, brought my suitcase downstairs and informed her that I was moving. तो बस अब एक आखिरी फ्राइडे आया मिसेस क्रॉफ्ट के घर, उसने उसको एट वन डॉलर्स का ये एनवेलप दिया, अपना सूटकेस नीचे लेके आया और उसको इन्फॉर्म किया कि मैं अब जा रहा हूँ, दूसरी जगह शिफ्ट हो रहा हूँ। She put my key into the change purse, और जो चाबी उसने मिसेस क्रॉफ्ट को दी वो उन्होंने वापस अपने पर्स में डाल ली। The last thing she asked me to do was to hand her the cane propped against the table so that she could walk to the door and lock it behind me. आखिरी चीज़ जो मिसेस क्रॉफ्ट ने नरेटर को कही थी, बोला था कि वहाँ जो मेरी लकड़ी की कैन पड़ी है वो मुझे दे दो ताकि तुम्हारे जाने के बाद मैं धीरे धीरे वॉक करके आऊँ और डोर को लॉक कर पाऊँ, क्योंकि वो डोर हमेशा लॉक रखती थी। Goodbye then, she said and retreated back into the house. और वो गुड बाय बोल के घर में अंदर वापस चली गई। I did not expect any display of emotion, but I was disappointed at the same. I was only a boarder, a man who paid her a bit of money and passed it in and out of her home for six weeks. Compared to a century, it was no time at all. तो नरेटर कहता है कि उसके मुंह पे कोई इमोशन ही नहीं था, कोई दुख ही नहीं था कि अरे ये लड़का यहाँ जा रहा है। कहता है मैं छः हफ्ते रहा यहाँ पे, एक बोर्डर था मैं उसके घर में, काफ़ी घर में उसको मैंने पे भी किया टाइम पे, हर चीज़ अंदर बाहर आता रहा छः हफ्ते तक। कहता है पर लेकिन अगर मैं कंपेयर करूँ इसको एक सेंचुरी से, यानी हंड्रेड ईयर्स से अगर मैं कंपेयर करूँ, तो कहता है ये कुछ टाइम ही नहीं था। उसने सेंचुरी जी ली, एक सौ तीन साल जी लिया और मैं सिर्फ उसके साथ छः हफ्ते ही रह पाया। At the airport I recognise Mala immediately. Finally अब माला आ गई, वो उसको, उसके नरेटर जो है अपनी वाइफ को एयरपोर्ट पे रिसीव करने गए हैं और बोलता है कि एयरपोर्ट पे मैं पहचान गया माला को उसी वक्त देखते ही। The free end of the sari did not drag on the floor but was draped in a sign of bridal modesty over her head just as it had draped my mother until the day my father died. तो कहता है जब वो वहाँ आई तो उसका जो साड़ी का पल्लू था वो ज़मीन पे ड्रैग नहीं हो रहा था, बल्कि उसने सर पे ऐसे पल्ला लेके रखा था, एग्जैक्टली मेरी माँ की तरह। जब तक मेरे फादर जिंदा थे तब तक उन्होंने अपने सर पे वैसा पल्लू रखा था, तो इसने भी वैसे ही रखा हुआ था एक नई दुल्हन की तरह।
Her thin brow arms, brown arms were stacked with gold bracelets. तो कहता है उसके जो ब्राउन आर्म्स थे, यानी कि ये जो बाहें थी ब्राउन थी, यानी she was dark in colour, उसमें आप बड़े बड़े गोल्ड के ऐसे ब्रेसलेट्स उसने पहने हुए थे। A small red circle was painted on her forehead, और यहाँ पे रेड सर्कल पेंटेड था, यानी उसने बड़ी सी लाल बिंदी लगाई हुई थी। And the edges of her feet were tinted with a decorative red dye, और उसने अपने पैरों में वो डेकोरेटिव रेड डाई यानी आलता लगाया हुआ था, एज ए वो कोई नई दुल्हन है। तो because she was meeting her husband for the first time after coming to America, तो वो बिल्कुल बहुत बढ़िया ब्राइड जैसे रेडी होके आई थी। I did not embrace her और किस हर और टेक हर हैंड। एम्ब्रेस का मतलब क्या होता है? किसी को हक करना, किया है वेलकम करना। तो कहता है ना मैंने उसको हक किया, ना मैंने उसको किस किया, कुछ नहीं किया, ना मैंने उसका हाथ पकड़ा, नथिंग, कुछ नहीं किया। Instead I asked her speaking Bengali for the first time in America if she was hungry. तो कहता है पहली बार मैंने बंगाली में वहाँ पे बात करी और उससे ही बात करी, और मैंने उससे बंगाली में पूछा कि आर यू हंग्री, क्या तुम्हें भूख लगी है? I told her I had prepared some egg curry at home, और उसने उसको बताया कि मैंने घर पे कुछ एग की करी बनाई हुई है। What did they give you to eat on the plane? और फिर उसने पूछा अपनी वाइफ से कि तुमको प्लेन में खाने के लिए क्या दिया? I didn't eat, वो कहती है मैंने कुछ नहीं खाया प्लेन में। All the way from Calcutta, उसका हस्बैंड कहता है कैलकाटा से अमेरिका तक तुमने पूरे रास्ते प्लेन में कुछ नहीं खाया। The menu said oxtail soup, तो वो कहती है कि मेन्यू में लिखा था ऑक्सटेल सूप, यानी कि ऑक्स बुल, बुल की जो टेल होती है उसका सूप। तो कहती है नहीं मैंने ऑक्सटेल सूप देखा, मैंने नहीं खाया। But surely there were other items. तो उसका हस्बैंड कहता है अरे भाई ऑक्सटेल के अलावा कोई दूसरे आइटम भी तो होंगे ना मेन्यू पर, तुम वो खा लेती। The thought of eating an oxtail made me lose my appetite. Appetite का मतलब हंगर, भूख। तो कहती है कि ये थॉट आया कि ऑक्स के टेल का भी सूप होता है, इससे मेरी भूख ही मर गई, इसलिए मैंने कुछ नहीं खाया अभी तक। तो वो कहता है ठीक है भाई। When we arrived home, Mala opened up for her suitcases and presented me with two pullover sweaters, both made with bright blue wool, which she had knitted in the course of our separation, one with a V-neck, other covered with cables. तो कहती है, कहता है कि जब हम घर गए तो माला ने अपना सूटकेस खोला और मेरे लिए गिफ्ट लाई। और गिफ्ट क्या था? दो स्वेटर्स थे जो उसने खुद अपने हाथ से बुने थे और ब्राइट ब्लू कलर के थे। एक जो स्वेटर था उसका वी नेक था, यानी उसके नेक पे ऐसे वी था, और दूसरा केबल्स से कवर्ड था। ये जो डिज़ाइन आप इस दर देख रहे हैं, इस तरीके की ऐसी लाइंस, ऐसी फिर लाइंस, तो इस तरीके का उसने दो पुल ओवर स्वेटर गिफ्ट किए अपने हस्बैंड को। I tried them on, both were tight under the arms. कहता है मैंने दोनों ट्राई किए और दोनों ही मुझे हाथों के इधर से बहुत टाइट थे भाई।
She had also brought me two new pairs of drawstring pajamas, a letter from my brother, brother and a packet of loose Darjeeling tea. तो कहती है, कह, कहता है कि वो मेरे लिए ड्रॉ स्ट्रिंग पजामास के नए पैर भी लाई थी, यानी लूज नाड़े वाले जो पजामे जो मैं पहनता हूँ वो भी मेरे लिए लाई। मेरे भाई ने एक खत भेजा था मुझे, लेटर भेजा था, वो भी लेके आई थी। और दार्जिलिंग की टी जो खुली चाय, लूज चाय होती, वो लेके आई थी मेरे लिए। I had no present for her apart from the egg curry. कहता है वो मेरे लिए इतने तोहफे लाई, मैं उसके लिए कोई प्रेजेंट या तोहफा मैंने रखा ही नहीं, सिर्फ मैंने उसके लिए अंडे की एक करी बना के रखी थी और तो कुछ नहीं था। We sat at a bare table, each of us staring at our plates. We ate them with our hands, other thing I had not done yet in America. तो कहता है मैंने टेबल पे लाके रखा अंडा करी, हम लोग एक दूसरे की प्लेट्स को बस देख रहे थे, अभी खाना स्टार्ट नहीं किया, और फिर हमने एक साथ हाथ से खाना स्टार्ट किया। कहता है एक और ऐसी चीज़ जो अब तक मैंने अमेरिका में नहीं करी थी, जो मैं अब माला के साथ कर रहा था हाथ से खाने में, क्योंकि अमेरिका में सब स्पून एंड फोक नाइफ से खाते हैं। The house is nice, she said, also the egg curry. तो उसकी वाइफ कहती है घर बहुत अच्छा है और जो एग करी आपने बनाई है ये भी बहुत अच्छी है। With her left hand she held the end of her sari to her chest so it would not slip off her head. तो उसने अपने उल्टे हाथ से अपने साड़ी का पल्लू ऐसा पकड़ के रखा था ताकि नीचे ना गिर जाए। तो इससे क्या शो होता है? इससे शो होता है कि अभी भी अपने हस्बैंड के साथ कंफर्टेबल नहीं थी। I don't know many recipes. तो अब क्या बोल रहा है भाई हमारे नरेटर, मुझे ज़्यादा रेसिपी नहीं आती, यानी ज़्यादा खाना वाना पकाने नहीं आता। तो भाई अब बीवी आ गई है, अब तो भाई तुम बनाओगी, ओके। She nodded, वो कहती है ठीक है भाई नहीं आती तो ठीक है। Peeling the skin off her each potatoes before eating them. तो वो बॉयल पटेटोज भी खा रही थी, उसकी छिलके उतारते हुए कहती है ठीक है भाई नहीं आती मैं बना लूंगी। At one point the sari slipped off her shoulders, she readjusted it at once. तो एक पॉइंट ऐसा भी आया कि उसकी साड़ी गिर गई, जल्दी से उसने वापस पहन ली क्योंकि वो अनकंफर्टेबल फील कर रही है उसके साथ। There is no need to cover your head, I said, I don't mind, it doesn't matter here. तो वो कहता है अपना सर ढकने की तुम्हें यहाँ ज़रूरत नहीं है, ये अमेरिका है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इंडिया में चलता है यहाँ नहीं चलता। She kept it covered anyway, फिर भी उसने सर पे अपना ढाकी ही रही, हटाया नहीं उसने। I waited to get used to her, to her presence at my side, at my table and in my bed, but a week later we were still strangers. तो नरेटर कहता है कि मैंने वेट किया, हमारे रिलेशनशिप को टाइम दिया कि मुझे उसकी आदत पड़े, घर में, टेबल में, रूम में, हर जगह। लेकिन अ वीक लेटर, एक हफ्ते बाद भी हम ऐसे बिहेव कर रहे थे जैसे हम स्ट्रेंजर्स हैं, अजनबी लोग हैं। तो वो उनकी मैरिड लाइफ इतनी अच्छी शायद नहीं चल रही थी। I still was not used to coming home to an apartment that smelled of steamed rice and finding the basin in the bathroom was always wiped clean. Our two toothbrushes lying side by side, a cake of Pears soap from India resting in the soap dish.
तो कहता है कि अभी भी मुझे बिल्कुल आदत नहीं पड़ी थी इस चीज़ों की कि मैं घर आ रहा हूँ अपने अपार्टमेंट में तो मुझे स्टीम राइस की खुशबू आ रही है जो मेरी वाइफ ने बनाई है, और मैं देख रहा हूँ कि जो मेरा बेसिन है, जो मेरा बाथरूम है, सब बढ़िया क्लीन पड़े क्योंकि माला ने सब क्लीन करके रखे। हम दोनों के टूथब्रशेस पड़े, पहले एक ब्रश पड़ा रहता था, अब टू ब्रश पड़े हुए हैं। और पेयर सोप जो वो इंडिया से लेके आई थी, वो सोप डिश यानी सोप रखने का जो कंटेनर होता है उसमें पड़ा हुआ है, इंडियन सोप। इन सब चीज़ों की अब भी मुझे आदत नहीं थी, पर धीरे धीरे मैं यूज टू हो रहा था। I was not used to the fragrance of the coconut oil she rubbed every other night into her scalp or the delicate sound her bracelets made as she moved about the apartment. तो कहता है मुझे आदत नहीं पड़ी थी अब भी वो नारियल के तेल की जो वो हर रात अपने सर में लगाती थी इतना सारा, और ना ही मुझे अभी आदत थी उसकी ब्रेसलेट्स यानी चूड़ियों की जो आवाज़ होती थी जब वो घर में चलती थी, क्योंकि मैं तो अकेला रहता था, इन सब चीज़ों की मुझे आदत नहीं थी। In the mornings she was always awake before I was, और सुबह भी वो मुझसे पहले उठ के रेडी होके खड़ी हो जाती थी। The first morning when I came into the kitchen, she had heated up the leftovers and set a plate with a spoonful of salt in its edge on the table, assuming I would eat rice for breakfast as most Bengali husbands did. तो कहता है जब भी मैं सुबह ब्रेकफास्ट के लिए आता था तो एक दिन पहले के रखे हुए चावल वो गर्म करके रख के साइड में थोड़ा सा नमक रख के मेरे लिए ब्रेकफास्ट के लिए ले आती थी, क्योंकि उसने ऐसा अज्यूम किया कि जैसे सारे बंगाली पति लोग हस्बैंड्स जो होते हैं खाते हैं, मैं भी खाऊंगा, लेकिन उसको तो ये बात पता ही नहीं थी कि मैं मिल्क कॉर्नफ्लेक्स खाता हूँ यहाँ पे। I told her cereal would do, and the next morning when I came into the kitchen she had already poured the cornflakes into my bowl. तो उसने नरेटर ने अपनी वाइफ को बोला कि सीरियल चलेगा मुझे, यानी कि मिल्क कॉर्नफ्लेक्स मुझे ब्रेकफास्ट में चलेगा। तो अगले दिन उसने जब तक मैं जाऊँ उसने मिल्क कॉर्नफ्लेक्स, कॉर्नफ्लेक्स के ऊपर पहले ही दूध डाल के रख लिया था। यूजुअली क्या होता है, हम जब मिल्क कॉर्नफ्लेक्स खाने बैठते हैं तो मिल्क रहता है और मतलब कॉर्नफ्लेक्स के ऊपर हम मिल्क डालते हैं खाते वक्त, लेकिन उसने पहले ही डाल दिया था, वो पूरे गल के ऐसे हो गए, वहीं पे सॉगी हो गए। One morning she walked with me down Massachusetts Avenue to MIT, where I gave her a short tour of the campus. एक दिन सुबह को जब वो काम पे निकल रहा था तो वो माला को भी अपने साथ लेके निकला कि चलो ये एवेन्यू, ये मैसाचुसेट्स, अ, एवेन्यू सड़क देखो, कि एक छोटा सा शहर देखो थोड़ा सा। On the way, we stopped at a hardware store and I made a copy of the key so that she could let herself into the apartment. तो रास्ते में उसने अपने घर की एक चाबी का एक डुप्लीकेट चाबी बनवाई एक हार्डवेयर स्टोर से, ताकि कभी मैं ना रहूं और उसको घर में जाना हो तो उसके पास एक एक्स्ट्रा चाबी रहे। The next morning before I left for work, she asked me for a few dollars. I parted with them reluctantly, but I knew that this too was now normal. तो कहता है अगले दिन जब मैं काम के लिए निकल रहा था तो उसने मुझे बोला थोड़े पैसों की ज़रूरत है, डॉलर की ज़रूरत है। उसने रिलक्ट मतलब देना नहीं चाह रहा था कि अरे यार अब मैं उसको कैसे मना करूं, बीवी है पैसे मांग रही है, लेकिन फिर भी मैंने दे दिया उसको और ये सोचा कि अब भैया ये नॉर्मल है, अब बीवी आ गई है, घर खर्च के पैसे मुझसे लेगी।
When I came home from work, there was a potato peeler in the kitchen drawer and a tablecloth on the table and chicken curry made with fresh garlic and ginger on the stove. तो कहता है उस दिन जब मैं वापस घर आया तो मैंने देखा कि किचन में एक पटेटो छीलने का जो पीलर होता है वो था और हमारे टेबल पे टेबल कवर नहीं था तो कवर था और चिकन करी बनी थी घर में जिसमें फ्रेश गार्लिक और जिंजर यानी अदरक और लहसुन की खुशबू आ रही थी मुझे। We did not have a television in those days. कहता है उस दिन और उस ज़माने में हमारे घर में टीवी नहीं हुआ करती थी तो हमने ऐसे ही टेबल पे बैठ के खाया। After dinner I read the newspaper while Mala sat on the kitchen table working on a cardigan for herself with more of bright blue wool और राइटिंग लेटर्स होम. तो कहता है डिनर के बाद हम टीवी नहीं देखते थे, मैं न्यूज़पेपर पढ़ता था खाना खा के और माला वहीं किचन के टेबल पे बैठ के कार्डिगन यानी कि स्वेटर ब्लू कलर के वुल से बुनती थी अपने लिए और लेटर पत्र लिखा करती थी अपने घर वालों को वहाँ बैठ के डिनर के बाद। At the end of our first week on Friday I suggested going out. तो एक हफ्ता हो गया, फ्राइडे निकल गया, वीकेंड आ गया, तो उसके हस्बैंड ने बोला, नरेटर ने, चलो कहीं बाहर घूम आते हैं। Mala set down her knitting and disappeared into the bathroom. वो अपना निटिंग विटिंग कढ़ाई बुनाई छोड़ के बाथरूम में भग गई। When she emerged I regretted the suggestion. जब वो वापस आई तो नरेटर का जो सजेशन था बाहर घूमने का, उस पर वो रिग्रेट कर रहा था, अफसोस कर रहा था कि हे भगवान, मैंने उसको क्यों बोला कि बाहर घूमने चलते हैं। She had put on a clean silk sari and extra bracelets. वो एक बहुत हैवी सिल्क की साड़ी पहन आई और बड़े बड़े इतने चूड़ियाँ ब्रेसलेट्स पहन के आ गई। And coiled her hair with a flattering side part on top of her head. और अपने हेड पे इतना बड़ा बड़ा साइड में इतना बड़ा जूड़ा बना के वो आ गई। और वो कहता है ओ गॉड, अमेरिका में मैं इस आंटी को कैसे घुमाऊं, इतनी आंटी बन के बैठ गई। She was prepared as if for a party और at the very least for the cinema. तो ऐसा लग रहा था वो कोई बहुत बड़ी पार्टी में जाने के लिए रेडी हो गई है या सिनेमा जाने के लिए रेडी हो गई है, जैसा कैलकाटा में जाते थे। But I had no such destination in mind. कहता पर मेरे दिमाग में ऐसा कुछ डेस्टिनेशन ही नहीं था कि मैं इसको पार्टी में या सिनेमा ले जाऊँ। The evening air was balmy. भाई शाम की हवा बढ़िया बामी थी वहाँ पे, यानी बढ़िया प्लेजेंट हवा चल रही थी। We walked several blocks down Massachusetts Avenue, looking into the windows of restaurants and shops. कहते हैं हम वो मैसाचुसेट्स एवेन्यू पे निकले, वॉक करते हुए हमने रेस्टोरेंट की विंडोज देखी, दुकानें देखी, ऐसे ही घूम रहे थे हम तो। Then without thinking I let her down the quiet street where for so many nights I had walked alone. फिर कहता है फिर मैं उसको उस रास्ते पे ले गया जहाँ मैं मिसेस क्रॉफ्ट के घर था और वहीं पे मैं वॉक करा करता था इवनिंग में। तो मैं उसको उस सड़क पे लेके गया कि देखो यहाँ मैं रहता था पहले मिसेस क्रॉफ्ट के यहाँ।
This is where I lived before you came, I said, stopping at Mrs. Croft's chain link fence. तो वो कहता है तुम्हारे आने से पहले मैं इस घर में रहता था, मिसेस क्रॉफ्ट का घर है ये। In such a big house, तो वो कहती है इतना बड़ा घर था ये। I had a small room upstairs at the back. तो कहता है कि इस बड़े से घर में एक छोटा सा कमरा है अंदर, घर के बैक साइड में, मैं वहाँ रहता था, पूरे घर में नहीं। Who else live there? उसकी वाइफ पूछती है और कौन रहता है इस घर में? अ वेरी ओल्ड वुमन। कहता है एक बहुत बूढ़ी औरत रहती है। विथ हर फैमिली? तो माला पूछती है अपनी फैमिली के साथ रहती है वो बूढ़ी औरत? तो कहता है अलोन, नहीं भाई वो अकेले रहती है। But who takes care of her? Mala पूछती है फिर उसकी देखभाल कौन करता है? I open the gate, for the most part she takes care of herself. तो उसने घर का दरवाज़ा खोला अंदर जाने के लिए, मिसेस क्रॉफ्ट से इसको मिलाने के लिए, और फिर बोलता है कि वो काफ़ी हद तक तो अपना ख्याल खुद ही रख लेती है वो old woman. I wondered if Mrs. Croft would remember me. I wondered if she had a new boarder to sit with her on the table, on the bench each evening. तो अब अंदर ले जा रहा है वो माला को मिसेस क्रॉफ्ट के घर में मिसेस क्रॉफ्ट से मिलवाने, और सोचता है कि क्या मिसेस क्रॉफ्ट को मैं याद रहूँगा, क्या कहीं कोई नया बोर्डर, कोई नया किराएदार तो नहीं आके रहता होगा इनके साथ, जो इनके साथ बेंच पे बैठेगा और इनकी बातें सुनेगा इवनिंग में। When I pressed the bell, I expected the same long wait as the day of our first meeting, when I did not have a key. तो कहता है जब मैंने बेल बजाई तो एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ जैसा पहला दिन हुआ था कि मैं आया था, बहुत देर तक मैं वेट करता रहा, उस टाइम मेरे पास की भी नहीं थी, तब बहुत देर बाद मिसेस क्रॉफ्ट ने डोर ओपन किया। कहता है आज भी मुझे वैसे ही वेट करना पड़ा। But this time the door was opened almost immediately by Helen. पर इस बार ऐसा नहीं था, इस बार उसी वक्त डोर खोला, और किसने खोला? हेलेन ने, मिसेस क्रॉफ्ट की बेटी ने। Mrs Croft was not sitting on the bench, the bench was gone. और मिसेस क्रॉफ्ट उस बेंच पे बैठी हुई नहीं दिखी, ना ही वो बेंच वहां पे रखी हुई थी जहां वो बैठती थी। Hello there, Helen said, smiling with her bright pink lips at Mala. तो हेलेन बोलती है हेलो देयर, और वैसे इतनी big big print pink colour की उसने लिपस्टिक लगाई हुई थी, माला को हेलो बोलती है। Mother's in the parlour, will you be visiting a while? तो हेलेन बोलती कि मेरी मदर जो है मिसेस क्रॉफ्ट पार्लर में है, यानी उस लिविंग रूम में है घर के। आ, क्या आप अ वाइल मतलब फॉर अ शॉर्ट टाइम, क्या आप कुछ देर बाद मिलना पसंद करेंगे उनसे? एज यू विश मैडम। तो नरेटर कहते हैं हाँ हाँ जैसी आपकी मर्जी, हम वेट कर लेंगे यहाँ। Then I think I run to the store if you don't mind. She had a little accident, we can't leave her alone these days, not even for a minute. तो हेलन कहती है कि ठीक है, मैं जल्दी से पास में ही किसी स्टोर से कुछ सामान लेके आती हूँ, क्योंकि अभी अभी थोड़े दिन पहले उनका एक छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था, तो हम उनको एक मिनट के लिए भी अकेला नहीं छोड़ सकते, तो आप यहाँ पे थोड़ी देर प्लीज़ बैठ जाओ, मैं आती हूँ, हेलन बोलती है।
I locked the door even door after Helen and walked in the parlour. तो जब हेलेन गई तो उसने डोर लॉक करके पार्लर में गया मिसेस हेलेन मिसेस क्रॉफ्ट के पास। Mrs Croft was lying flat on her back, her head on on a peach coloured cushion, a thin white quilt spread over her body. जब वो गया तो देखा भाई मिसेस हेलेन जो मिसेस क्रॉफ्ट जो है वो अपने लेटी हुई है, पीच पिंक कलर के पिलो पे लेटी और वाइट कलर की चादर उनकी पूरी बॉडी पे उनके ओढ़ के रखी है, और उनके जो हैंड्स थे वो ऐसे फोल्ड होके ऐसे रखे हुए थे यहाँ पे। और जैसे ही मिसेस क्रॉफ्ट ने नरेटर को देखा, she pointed at the sofa and told me to sit down. तो उन्होंने ऐसे किया मतलब कि सोफा पे बैठ जाओ यहाँ पे। I took my place as directed, but Mala wandered over the piano and sat on the bench which was now positioned where it belonged. तो मैं तो सोफा पे बैठ गया, माला को कोई बैठने की जगह नहीं दिखी, तो पियानो की जो बेंच है उसको वो खाली दिखी, तो वो बेंच पे जाके बैठ गई Mala. I broke my hip, Mrs Croft announced as if no time had passed. तो बिल्कुल बैठे जैसे और टाइम जैसे पास ही नहीं हुआ, और मिसेस क्रॉफ्ट ने बोल, बोलना स्टार्ट किया कि आई ब्रोक माई हिप, मैंने अपना हिप तोड़ दिया, यानी मैं गिर गई। ओ डियर मैडम, तो नरेटर कहता है अरे मैडम क्या किया आपने ये। I fell off the bench, तो कहती है मैं उसी बेंच से गिर गई। I am sorry madam, तो कहता है सॉरी आप गिर गई। It was the middle of the night, do you know what I did boy. तो कहती है मिसेस क्रॉफ्ट कि मैं ना रात के बीच में यानी आधी रात में गिर गई, और तुम्हें पता है मैंने क्या किया लड़के। आई शुक माई हेड, कहता है नहीं भाई नहीं पता आपने क्या किया। I called the police, वो कहती है मैंने पुलिस को फोन कर दिया। She stared up at the ceiling and grinned sedately. Sedately का मतलब क्या होता है? सेडेटली का मतलब होता है कीपिंग अ क्वाइट एटीट्यूड, यानी चुपचाप ऐसे एटीट्यूड करके बैठना टाइप। तो उस वो ऊपर सीलिंग में देख रही थी और चुपचाप बैठी हुई थी कि मैंने तो पुलिस को फ़ोन कर दिया भाई। Exposing a crowded row of long grey teeth, और ऐसे हंसने लग गई कि मैंने तो बढ़िया काम किया है, अपने पूरे ग्रे टीथ दिखाते हुए कि भाई मैंने पुलिस को फ़ोन किया। Not one was missing, what you say to that boy. तो वो कहते हैं एक भी नहीं छूटा, एक भी नहीं इंसान मिसिंग हुआ, तुम क्या कहते हो लड़के। As stunned as I was, I knew that what I had to say. Stunned means confused. अब नरेटर कंफ्यूज हो गया कि क्या बोल रही है, एक भी नहीं छूटा। फिर भी नरेटर को कहीं ना कहीं पता था कि मुझे क्या बोलना है इनकी इस बात पे। With no hesitation at all I cried out splendid, और उन्होंने बिल्कुल हेजिटेट नहीं किया और उन्होंने बोल दिया स्प्लेंडेड, एक्सेलेंट, एक्सेलेंट। यानी हर बात पे वो एक्सेलेंट बुलवाती थी, तो उनको पता था कि इस बात पे भी एक्सेलेंट बोल दो बस मिसेस क्रॉफ्ट की बात पे। क्या बोल रही है समझ में नहीं आएगा अभी। माला लाफ्ड देम, और सडनली माला हंसने लग गई इतनी फनी बात पे। Her voice was full of kindness, her eyes bright with amusement. तो माला की बहुत काइंड आवाज़ थी हंसते वक्त और बहुत ब्राइट अम्यूजमेंट थी कि अरे <laughs> क्या हंस, क्या बोल रही है आंटी, समझ नहीं आ रहा। I had never heard her laugh before and it was loud enough so that Mrs Croft had heard too. तो कहता है मैंने अपनी बीवी को कभी हंसते हुए ऐसा देखा नहीं, और इस बार तो वो इतनी ज़ोर से हंसी कि मिसेस क्रॉफ्ट जिनको ज़्यादा सुनाई नहीं देता उन तक को सुनाई दे गई आवाज़। She turned to Mala and glared. फिर मिसेस क्रॉफ्ट माला को देखने लगी और ग्लेयर करने लगी कि कौन है ये भाई। Who is she boy? उन्होंने नरेटर से पूछा भाई ये कौन है लड़के। She is my wife madam. वो बोलता है कि ये मेरी वाइफ है। Mrs Croft pressed her head at an angle against the cushion to get a better look. Can you play the piano? Mrs Croft अपने कुशन से थोड़ा उठ के बोली पियानो प्ले कर सकती हो क्या तुम? नो मैडम, माला रिप्लाई। तो माला कहती नहीं मुझे पियानो बजाने नहीं आता। मिसेस क्रॉफ्ट कहती है देन स्टैंड अप, फिर खड़ी हो जाओ। Mala rose to her feet, adjusting to the end of her sari over her and head and holding it to the chest. And for the first time since her arrival, I felt sympathy. अब फॉरेन कल्चर में आप अगर पियानो की सीट पे बैठे हो तो इसका मतलब यह है कि आपको पियानो बजाना आना चाहिए। अगर आपको पियानो आता है बजाने तो पियानो की सीट पे बैठो, नहीं तो वो सीट पे मत बैठो। मिसेस क्रॉफ्ट भी इसीलिए बैठती थी क्योंकि उनको पियानो बजाना आता था और वो चालीस साल तक बजाई भी। तो अब बेचारी माला को उन्होंने बोला फिर उठ जाओ भाई, क्योंकि यहाँ ये कल्चर नहीं था। थोड़ी सी वो एम्बेरस हो गई, वो एकदम उठ के खड़ी हो गई कि अरे भाई आंटी तो गुस्सा हो गई। और नरेटर कहता है पहली बार मुझे माला पे सिंपैथी फील हुई कि अरे यार ये नहीं है यहाँ पे और इसको अभी एडजस्ट होने में टाइम लगेगा। ऐसे ही मुझे भी एडजस्ट होने में टाइम लगा था जब मैं पहली बार यहाँ पर आया था। I remembered my first days in London, learning how to take the tube to Russell Square, riding an escalator for the first time, being unable to understand that when the man cried piper, it means paper, being unable to decipher for a whole year that the conductor said, mind the gap, as the train pulled away from each station. Like me, Mala had traveled for from home, far from home. Decipher का मतलब क्या होता है? अंडरस्टैंड करना, किसी चीज़ को समझना। तो वो कहता है कि माला का ये दे, सिचुएशन देख के मुझे वो अपने दिन आज याद आ गए जब मैं पहली बार लंदन आया था। तब मुझे ये नहीं पता था कि रूजल स्क्वायर एरिया में अगर मुझे जाना है तो मुझे ट्यूब यानी अंडरग्राउंड, अ, रेलवे, रेलवे सिस्टम था वहाँ पे, उसको कैसे करना है। या मैं पहली बार जब एस्केलेटर पे गया था, जब हम मॉल में जाते तो वो चलती हुई सीढ़ियाँ होती हैं, उसको एस्केलेटर कहते हैं। कहते हैं जब मैं पहली बार उस पर गया था तो मुझे नहीं समझ में आया था कि कैसे करना है। या जब अ, लंदन के लोग कहते थे पाइपर, तो मुझे लगता था वो पाइपर बोल रहे हैं, लेकिन वो क्या बोलते हैं एक्चुअली पेपर, उनका एक्सीडेंट, एक्सेंट ऐसा होता है। तो कहता है ये सब चीज़ें डेसिफर करने में, अंडरस्टैंड करने में मुझे कम से कम पूरा एक साल लग गया। जब कंडक्टर कहता था माइंड द गैप, भाई गैप पे ध्यान दो आप कि भाई बीच में पैर चले जाएगा तो गिर जाओगे। कहता है ये सब समझने में मुझे पूरा एक साल लग गया। कहता है कि मेरी तरह माला भी बहुत दूर से अपना घर छोड़ के यहाँ आई है, जैसे मुझे टाइम लगा एडजस्ट होने में, समझने में, उसको भी लगेगा। Not knowing where she was going or what she would find for no reason other than to be my wife. तो कहता है माला को बेचारी को कुछ नहीं पता कि वो कहाँ जा रही है या उसको कोई चीज़ ढूंढनी है तो कहाँ वो चीज़ मिलेगी, उसको सिर्फ इतना पता है कि वो मेरी वाइफ है, मेरे भरोसे बेचारी बस यहाँ पे आ गई है। As strange as it seemed, I knew in my heart that one day her death would affect me and stranger still, that mine would affect her. तो कहता है कहीं ना कहीं मुझे अपने दिल में पता था कि ठीक है हम दोनों एक दूसरे के लिए स्ट्रेंजर्स हैं, लेकिन उसको कुछ हो जाए, अगर वो मर गई तो उसको बहुत अफेक्ट हो जाएगा, या अगर मत तो मुझे बहुत अफेक्ट हो जाएगा कि माला को कुछ हो गया, या अगर माला को कुछ हो जाएगा तो मेरी जान निकल जाएगी। इस तरीके भले हम एक दूसरे को स्ट्रेंजर्स की तरह ट्रीट करते हैं, बट फिर भी कहीं ना कहीं अंदर से ऐसा फील करते हैं हम। I wanted somehow to explain this to Mrs. Croft, who was still scrutinizing Mala from top to toe with what seemed to be placid disdain. Scrutinizing means examining, जब आप ऊपर से लेके नी-, नीचे तक किसी को चेक करते हो। तो कहता है मैं ये सारी चीज़ें अपने दिल की शेयर करना चाहता था मिसेस क्रॉफ्ट को, क्रॉफ्ट से, लेकिन माला सामने थी तो अब कैसे बताऊं उसको। और मिसेस क्रॉफ्ट अभी भी ऊपर से लेके नीचे तक बस माला को, उसकी साड़ियाँ, बैंगल्स ये सभी देख रही थी कि क्या अजीब गरीब चीज़ें पहन के आ गई है। और ऐसा लग रहा था कि मिसेस क्रॉफ्ट का जो, अ, रिएक्शन था माला को देख के वो काफ़ी प्लेसेड डिसडेन था। प्लेसेड का मतलब काम, बिल्कुल चुपचाप ऊपर से लेके नीचे तक उसको देख रही थी, और डिसडेन मतलब the feeling that somebody is not good enough to be respected, यानी किसी को देख के ऐसा लगता है कि अरे इसकी क्या रिस्पेक्ट करूं, ठीक है होगी कहीं की भी। तो इस तरीके का एटीट्यूड मिसेस क्रॉफ्ट का था माला को देख के, क्योंकि उसने इतनी साड़ी, लिपस्टिक और ये सब सारा कुछ लगा दिया था। I wondered if Mrs. Croft had ever seen woman in a sari with a dot painted on her forehead and bracelet stacked on her wrist. तो नरेटर कहते हैं मैं ऐसा सोच रहा था क्या कभी मिसेस क्रॉफ्ट ने एक लेडी को साड़ी पहने हुए देखा है कि नहीं देखा, या उसने फॉरहेड पे बिंदी लगाई है ऐसा देखा है कि नहीं देखा, या पूरे हाथ चूड़ियों से और ब्रेसलेट से भरे हुए हैं बैंगल से, क्या कभी उन्होंने देखा होगा कि नहीं देखा होगा। I wondered what she would object to, और मैं ऐसा सोच रहा था कि वो क्या ऑब्जेक्ट करेगी, क्या सोचेगी, या आप क्या बोलेगी माला के लिए। I wondered if she could see the red dye still vivid on Mala's feet, all but obscured by the bottom edge of her sari. Obscured यानी डिफिकल्ट टू सी, कोई ऐसी चीज जो ढकी हुई और आप देख नहीं पा रहे हो। तो नरेटर कहता है मैं ऐसा वंडर कर रहा था, सोच रहा था कि जो रेड डाई, जो आलता अभी भी माला के पैरों में लगा हुआ है, क्या मिसेस क्रॉफ्ट वो देख पा रही है कि नहीं देख पा रही, लेकिन शायद वो ना देख पाए क्योंकि साड़ी से उसके पैर नीचे तक कवर्ड थे। At last Mrs Croft declared with equal measures of disbelief and delight, I knew well. तो आखिरी में फाइनली मिसेस क्रॉफ्ट बोलती हैं, उनको यकीन नहीं हो रहा था कि मतलब इतनी अच्छी लड़की और डिलाइट यानी काफ़ी हैप्पी होके, खुश होके उन्होंने क्या बोला मिसेस क्रॉफ्ट ने, she is a perfect lady. और उन्होंने खुश होके क्या बोला, ये एक परफेक्ट लेडी है Mala. Now it was I laughed, और अभी वो बड़ा खुश हो गए नरेटर, अरे मेरी बीवी की तारीफ हो रही है। I did so quietly and Mrs Croft did not hear me. बहुत धीरे से वो हंसा और मिसेस क्रॉफ्ट ने उनकी हँसी नहीं सुनी नरेटर की। But Mala had heard and for the first time we looked at each other and smiled. Mala ने देख लिया कि भाई वो खुश हो रहा है मेरी तारीफ ने, तो माला भी स्माइल करी, वो भी पहली बार एक दूसरे को देख के स्माइल किए। I like to think of that moment in Mrs. Croft's parlor as the moment when the distance between Mala and me began to lessen. तो अब नरेटर हमेशा वो मोमेंट को याद करते हैं, इसी मोमेंट को जब ये दोनों पहली बार एक दूसरे को देख के स्माइल करें कि यही वो पॉइंट ऑफ टाइम है जहाँ से मेरे और माला के बीच का डिस्टेंस अब धीरे-धीरे कम हो रहा है, धीरे-धीरे अब हमको अच्छा लग रहा है एक दूसरे के साथ। Although we were not yet fully in love, I like to think of the months that followed as a honeymoon of sorts. तो वो कहता है कि अभी हम लोग पूरी तरीके से लव में नहीं है एक दूसरे के साथ, बट फिर भी ये जो मंथ्स अभी हम लोग एक दूसरे के साथ स्पेंड कर रहे हैं, ये तो आप समझो हमारे लिए समझो हनीमून टाइम है, क्योंकि शादी के बाद वो यहाँ आए और अब हम यहाँ पे हम बढ़िया घूम रहे हैं। Together we explored the city and met other Bengalis, some of whom are still friends today. तो कहता है हमने साथ में इस शहर को एक्सप्लोर किया, अ, इधर बॉस्टन में घूमा हमने, दूसरे बंगाली दोस्त बनाए जो अभी तक हमारे फ्रेंड्स हैं till date. We discovered that a man named Bill sold fresh fish on Prospect Street and that a shop in Harvard Square called Cardillo's sold bay leaves and cloves. तो इन दोनों ने साथ में डिस्कवर किया, घूमते घूमते देखा कि भाई एक आदमी है जिसका नाम बिल है, वो फ्रेश मछली बेचता है प्रॉस्पेक्ट स्ट्रीट पे, तो यहाँ से हम फिश खरीद सकते हैं। और हार्वर्ड स्क्वायर में एक शॉप है जिसका नाम है कार्डिलोज, वहाँ पे वो आदमी बे लीव्स और क्लव्स बेचता है, यानी तेज पत्ता और लौंग कहते हैं हम क्लव्स को। In the evening we walked to the Charles River to watch sailboats drift across the water और had ice cream cones in Harvard Yard. तो कहता है शाम के समय में कई बार हम चार्ल्स रिवर की तरफ चले जाते थे सेल बोट्स को यानी बोट्स को तैरते हुए देखने के लिए, या कभी-कभी हम हार्वर्ड यार्ड नाम की जो स्ट्री-, अ, रास्ता है, स्ट्रीट है, यहाँ पे आइसक्रीम कोन खाने चले आते थे। तो हमने साथ में बहुत एंजॉय किया है। We bought an insta, uh, Instamatic camera with which to document our life together and I took pictures of her posing in front of the Prudential building so that she could send them to her parents. तो कहता है हमने एक इंस्टामेटिक कैमरा, इस तरीके का एक कैमरा खरीद लिया था ताकि हम अपने लाइफ के प्रेशियस मोमेंट्स साथ में एंजॉय करें और पिक्चर्स क्लिक करें। कहता है मैंने प्रूडेंशियल बिल्डिंग के सामने उसकी एक फ़ोटो क्लिक करी ताकि वो ये फ़ोटो अपने पेरेंट्स को इंडिया भेज सके। At night we kissed, Shy at first but quickly bold and discovered pleasure and solace in each other arms. Solace का मतलब फील हैप्पी, जब आपको किसी के साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है। तो वो कहता है हम लोग बहुत टाइम स्पेंड करते थे साथ में, हम लोग को शुरुआत में काफ़ी ज़्यादा शर्म आती थी, शाय फील करते थे, बट स्लोली एंड ग्रेजुअली हमको अच्छा लगने लगा एक दूसरे के साथ रहने में और टाइम स्पेंड करने में। I told her about my voyage on the S S Roma and about Finsbury Park at the Y M C A and my evenings on the bench with Mrs Croft. तो कहता है अब मैं इससे बहुत बातें करने लगा हूँ, अपनी सब बातें शेयर करने लगा हूँ। मैंने उसको अपना वोयाज यानी जो मैं जर्नी करके आया था एस एस रोमा नाम की बड़ी सी शिप पे इंडिया से लेके इंग्लैंड तक, कहता है मैंने उसको उसके बारे में बताया। फिर मैंने बताया कि मैं कैसे वाई एम सी ए के एरिया में फिंसबरी पार्क में रहता था जहाँ से बहुत शोर आता था विंडो से। और फिर मैंने ये भी बताया कि कैसे शाम को मैं बेंच पे मिसेस क्रॉफ्ट के साथ बैठ के बहुत देर तक बातें करता था। When I told her stories about my mother, she wept. और कहता है जब मैंने अपनी माँ के बारे में उसको बताया कि कैसी उसकी एंड एंड में हालत हो गई थी तो वो बहुत वेप्ट हुई, यानी वो बहुत रोई। It was Mala who consoled me when reading the Globe one evening. I came across Mrs. Croft's obituary. Obituary मतलब a news about someone's death in the newspaper. जब आप न्यूज़पेपर में किसी की डेथ की खबर पढ़ते हो तो कहता है कि वो माला ही थी जिसने मुझे बहुत संभाला, मुझे बहुत कंसोल किया जब मैंने ग्लोब नाम के न्यूज़पेपर में एक शाम को मिसेस क्रॉफ्ट की आर्बिट्रेरी यानी डेथ न्यूज़ के बारे में पढ़ा। तो कहता है मैं बहुत दुखी था, मुझे माला ने बहुत संभाला। I had not thought of her in several months. By then, those six weeks of the summer were already a remote interlude in my past. But when I learned of her death, I was stricken so much so that when Mala looked up from her knitting, she found me staring at the wall, the newspaper neglected in my laptop, unable to speak. तो नरेटर कहते हैं कि मैंने इन इतने सारे महीनों में जब से माला यहाँ पे आई है, मैंने एक बार भी नहीं सोचा ना फिर ख्याल किया मिसेस क्रॉफ्ट के बारे में। बस उन मुझे बस वो हमेशा छः हफ्ते उन समर सीजन के याद आते हैं जो मैं उनके घर में था, और वो मेरे लिए अब रिमोट इंटरलूड बन गए हैं मेरे पास्ट का, यानी जो वक्त मेरा बीत गया। रिमोट यानी फार अवे इन टाइम। वो छः महीने मैंने छः हफ्ते बहुत पीछे छूट गए हैं जो मैं मिसेस क्रॉफ्ट के यहाँ बिता के आया। Interlude a period of time between two events, दो चीज़ों के बीच या दो इवेंट के बीच का जो टाइम है उसे हम इंटरलूड कहते हैं। तो कहता है जब मैं मिसेस क्रॉफ्ट के घर रहता था और जब से मैं यहाँ पे आया हूँ, इस बीच का जो ये बहुत सारा टाइम है, मैं माला के साथ रहता हूँ तो मुझे याद ही नहीं है मिसेस क्रॉफ्ट के बारे में। और जब मैंने उनकी डेथ के बारे में पढ़ा तो मैं बहुत स्ट्रिक हुआ, यानी काफ़ी ज़्यादा शॉक हो गया था। जब माला निटिंग कर रही थी यानी अपने स्वेटर बुन रही थी तो उसने मुझे देखा कि मैं एक दीवार पे खाली सिर्फ बैठा हुआ हूँ, देख रहा हूँ, न्यूज़पेपर मेरे गोद में रखा हुआ है जिसको मैं नोटिस भी नहीं कर रहा हूँ और मैं कुछ भी नहीं बोल पा रहा हूँ। जैसे ही मैंने ये न्यूज़ पढ़ी। Mrs Croft was the first death I mourned in America, for hers was the first life I had admired. तो नरेटर कहता है कि मिसेस क्रॉफ्ट की डेथ पहली डेथ थी जिनके बारे में मैंने शोक मनाया, दुख मनाया अमेरिका में, क्योंकि वो एक पहली लेडी थी जिसकी लाइफ को मैं बहुत एडमायर करता हूँ कि वाह यार 103 साल की लेडी ने बहुत कुछ किया है अपनी लाइफ में। She had left this world at last, ancient and alone, never to return. तो वो कहता है उन्होंने फाइनली मिसेस क्रॉफ्ट ने इस दुनिया को छोड़ दिया। एंशंट यानी मिसेस क्रॉफ्ट बहुत एंशंट है, बहुत पुरानी है, 103 साल पुरानी है। अलोन यानी वो अकेली रहती थी, नेवर टू रिटर्न, और अब वो इस दुनिया में कभी वापस लौट कर नहीं आएंगी क्योंकि उनकी डेथ हो गई है। As for me, I have not strayed much farther. Mala and I live in a town about 20 miles from Boston, on a three-lined street much like Mrs. Croft's, in a house we own, with a garden that saves us from buying tomatoes in summer and room for guests. तो अब स्टोरी बहुत आगे बढ़ गई है। स्ट्रेड का मतलब क्या होता है? To go far away from a place. तो वो कह रहा है कि अभी जिस घर में हम रहते हैं, अब हमने अपना नया खुद का घर ओन यानी अब खरीद लिया है, जो कि मिसेस क्रॉफ्ट के घर के थोड़ा सा ही आगे है। अब हम लोग माला और मैं अब उसमें रहते हैं, बॉस्टन से 20 माइल्स बस दूर है वो, ठीक है। वो जो जिस सड़क पे वो घर है वो ट्री लाइंड है, यानी दोनों तरफ ट्रीज ही ट्रीज हैं। और वहाँ पर हमारे घर में एक गार्डन भी है हमारा, जहाँ पे समर सीजन में टमाटो यानी टमाटर उगते हैं, जिससे अब हमको टमाटर खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और हमारे घर में अब एक गेस्ट रूम भी है, अगर कोई गेस्ट आएगा तो वो रह सकता है हमारे घर में, क्योंकि हमारे पास अब एक गेस्ट रूम भी है। We are American citizens now so that we can collect social security when it is time. तो अब नरेटर कहता है फाइनली हम इंडिया जाने का हमारा कोई प्लान नहीं है, क्योंकि अब हम समझो अमेरिकन सिटीजन्स बन गए, हमें ग्रीन कार्ड भी मिल गया और हमारे लिए एक सोशल सिक्योरिटी यानी हम जॉब भी यहीं करते हैं। Though we can, though we visit Calcutta every few years and bring back more drawstring pajamas and Darjeeling tea, we have decided to grow old here. कहता है फिर भी हम कैलकाटा अपने घर 3-4 सालों में कभी एक बार चले जाते हैं, वहाँ से बहुत सारे ड्रॉ स्ट्रिंग पजामा, नाड़े वाले पजामे लाते हैं जो यहाँ नहीं मिलता, दार्जिलिंग की टी लाते हैं वहाँ से जो यहाँ पे नहीं मिलती है। लेकिन हम दोनों मियाँ बीवी ने अब डिसाइड कर लिया है कि हम यहीं पे बूढ़े होंगे, यानी वापस इंडिया नहीं जाएंगे, यहीं पे अपनी लाइफ स्पेंड करेंगे। I work in a small college library. We have a son who attends Harvard University. तो वो कह रहा है कि मैं यहाँ पे इस कॉलेज लाइब्रेरी में एम आई टी में काम करता हूँ, और जो मेरा बेटा है वो अब हमारा इनका एक बेटा भी हो गया जो कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करता है। अब Mala no longer drapes the end of her sari over the head or weeps at night for her parents, but occasionally she weeps for her son. अब बहुत टाइम हो गया, माला को भी आदत हो गई है मेरे साथ। अब, अब माला भी बहुत चेंज हो गई है, अब अपने सर पे, अ, दुपट्टा नहीं रखती है और ना ही अब अपने पेरेंट्स के लिए रोती है। रोती है तो सिर्फ अपने बेटे के लिए जो कि काफ़ी दूर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। So we drive to Cambridge to visit him और bring him home for a weekend. तो ये लोग ड्राइव करके कैम्ब्रिज जाते हैं उससे मिलने, या वीकेंड में सैटरडे संडे को उसको यहाँ बुला लेते हैं।
So that he can eat rice with us with hands and speak in Bengali. क्यों लाते हैं? ताकि वो हमारे साथ बंगाली में बात करे और हाथों से राइस खाए जैसे हम खाते हैं। तो कहीं ना कहीं इनको ये डर है कि कहीं हमारा बच्चा हमारे कल्चर ना भूल जाए, जहाँ हमारे रूट्स हैं, हमारी जड़ों को ना भूले ये। Things we sometimes worry he will no longer do after we die. तो कभी कभी इनको टेंशन होती है कि जब हम मर जाएंगे तो हमारा बेटा कहीं अपने कल्चर के बारे में, बंगाली चीज़ों के बारे में कहीं भूल तो नहीं जाएगा, क्योंकि यही वो लाइफ है जो हम बंगालीज जीते हैं। Whenever we make that drive, I always make it a point to take Massachusetts Avenue in spite of the traffic. तो कहता है जब भी हम ड्राइव पे कहीं जाते हैं मैं हमेशा मैसाचुसेट्स एवेन्यू से ही जाता हूँ, भले ही वहाँ कितना ट्रैफिक हो फिर भी, क्योंकि इसकी यादें कहीं ना कहीं उस स्ट्रीट से जुड़ी हुई हैं। I barely recognize the buildings now, but each time I'm here, I return instantly to those 6 weeks as if they were only the other day. कहता है जब भी मैं इस मैसाचुसेट्स एवेन्यू पे आता हूँ तो भले मैं चीज़ों को, बिल्डिंग्स को भी रिकॉग्नाइज नहीं कर पाता हूँ, लेकिन जब भी मैं आता हूँ मैं हमेशा उन छः हफ्तों पे, अ, याद करने लगता हूँ कि कैसे मैं आया था, मिसेस क्रॉफ्ट के घर रहा था, जैसे कि ये कल ही की बात हो, अदर डे यानी जैसे कि ये कल ही की बात हो। And I slow down and point to Mrs Croft Street, saying to my son, here was my first home in America where I lived with a woman who was 103. और हमेशा मिसेस क्रॉफ्ट के घर के बाहर गाड़ी रोक के अपने बेटे को बताता हूँ कि देखो ये वही घर है जब मैं पहली बार अमेरिका आया था तो यहाँ रुका था और एक बहुत बूढ़ी औरत के साथ रहा था जो कि 103 साल की थी। अपने बेटे को बताता हूँ। Remember, Mala says and smiles, amazed as I am, that there was ever, ever a time that we were strangers. और फिर माला कहती है याद है आपको कभी वो टाइम भी होता था कि हम बिल्कुल स्ट्रेंजर्स जैसे थे और कैसे इन्हीं मिसेस क्रॉफ्ट के घर हम लोग साथ में फर्स्ट टाइम स्माइल किए और यहाँ से हमारा कनेक्शन बढ़ना स्टार्ट हुआ। My son always expressed his astonishment not at Mrs. Croft's age but at how little I paid in rent. Astonishment का मतलब क्या होता है? वेरी सरप्राइज, आप शॉक में हो। तो नरेटर बताते हैं कि मेरा बेटा हमेशा, अ, शौक में रहता है कि अरे आप मतलब इस, इस चीज़ को लेके कभी शौक में नहीं रहता कि मिसेस क्रॉफ्ट की 103 साल उम्र की एज की औरत थी, बस इस चीज़ को लेके हमेशा, हमेशा वो शौक में रहता है कि आप इतने कम रुपए देते थे, बस एट डॉलर्स पर वीक, बस इतना ही देते थे आप, कितना कम रेंट पे करते थे आप। A nearly inconceivable amount to him as a flag on the moon was to a woman born in 1866. Unconceivable मतलब डिफिकल्ट टू बिलीव, आपको यकीन नहीं हो रहा। तो ये चीज़ मेरे बेटे के लिए बिलीव करना बहुत डिफिकल्ट थी कि कितने कम अमाउंट में, कितने कम रेंट में आप यहाँ रहते थे। एग्जैक्टली उस बूढ़ी, अ, मिसेस क्रॉफ्ट की तरह जो 1866 में जिनका बर्थ हुआ था और वो ये कभी बिलीव शायद नहीं कर पा रही थी कि कैसे दो आदमी मून पे चले गए अमेरिका के। जब जैसे उसको ये चीज़ बिलीव नहीं होती थी, उसी तरह मेरे बेटे को भी ये चीज़ बिलीव नहीं होती थी कि पापा आप इतने कम अमाउंट में कैसे, अ, रेंट देके आप एक घर में रहते थे।
In my son's eyes I see the ambition that had first hurled me across the world. तो नरेटर कहता है मैंने अपने बेटे की आंखों में हमेशा वो सपने और वो चीज़ें, एम्बिशंस देखें, गोल्स देखें कि जैसे मेरी आंखों में हुआ करते थे एक दुनिया घूमने के लिए। In a few years he will graduate and pave his way alone and unprotective. तो कहते हैं कुछ ही सालों में मेरा बेटा ग्रेजुएट हो जाएगा और उसको अपना पेव यानी अपना रास्ता, अपना पाथ खुद बनाना पड़ेगा अकेले, अनप्रोटेक्टिव यानी हर जगह मैं और माला उसके साथ नहीं जाएंगे, उसको सब खुद करना है। But I remind myself that he has a father who is still living, a mother who is happy and strong. तो पर हमेशा मुझे लगता है कि कम से कम मेरे बेटे के साथ उसका फादर यानी मैं तो हूँ कि अगर कोई दिक्कत आ गई, माँ तो है जो हमेशा हैप्पी रहती है और उसको स्ट्रांग बना के रखती है। मेरे साथ मेरे फादर की डेथ हो गई थी और मदर की भी डेथ हो गई थी डिप्रेशन की वजह से। Whenever he is discouraged, I tell him that he can survive on three continents. Then there is no obstacle he cannot conquer. तो जब वो बताते हैं जब भी मेरा बेटा डिस्करेज होता था कि अरे ये प्रॉब्लम आ गई है पापा, तो मैं हमेशा उसको एक ही चीज़ बोलता था कि अगर आप तीन कॉन्टिनेंट्स पे, तीन कॉन्टिनेंट्स पे अगर आप सर्वाइव कर लो एक ही ज़िंदगी में, तो आपकी लाइफ में कोई भी ऑब्स्टिकल, कोई भी अड़चन आ जाएगी, आप उसको कॉन्कर कर लोगे यानी कि क्रॉस कर लोगे और जीत जाओगे। तो ये चीज़ वो हमेशा अपने बेटे को सिखाते थे। While the astronauts, heroes forever, spend mere hours on the moon, I have remained in this new world for nearly 30 years. तो नरेटर कहता है कि जो हमारे एस्ट्रोनॉट्स हैं, जो ज़िंदगी भर के लिए हीरोज हैं, मून पे पहुंच गए भाई, उन्होंने मेयर यानी वेरी लेस, मून पे सिर्फ मेयर थोड़े से ही घंटे बिताए हैं। मैं इस नए वर्ल्ड में, इस नई दुनिया में मैं सिर्फ थर्टी इयर्स को, थर्टी इयर्स से इस दुनिया को जानता हूँ। I know that my achievement is quite ordinary. कहता है कि नरेटर कहता है मुझे पता है आज तक मैंने जो भी अचीव किया बहुत ऑर्डिनरी, बहुत नॉर्मल है अगर कंपेयर करूँ मैं एस्ट्रोनॉट से। I am not the only man to seek his fortune far from home and certainly I am not the first. तो कहता है मैं कोई आ, बहुत ही अलग थलग आदमी नहीं हूँ कि जो अपने बहुत घर, घर से बहुत दूर आया हूँ फॉरेन कंट्री में अपना फॉर्चून, अपनी किस्मत देखने कि मैं लाइफ में इतना सक्सेसफुल हो गया हूँ, ना ही कोई पहला बंदा हूँ इस दुनिया में, मेरे साथ मेरे जैसे बहुत से लोग हैं। Still there are times I am bewildered by each mile I have travelled, each meal I have eaten, each person I have known, each room in which I have slept. Bewildered यानी कंफ्यूज्ड, शॉक्ड। फिर भी नरेटर कहता है फिर भी मैं जब अपने पुराने दिन याद करता हूँ तो मैं बहुत कंफ्यूज हो जाता हूँ, शॉक हो जाता हूँ कि कैसे मैंने एक एक माइल पैदल चल के ट्रैवल किया है, कैसे मैंने एक एक मील खाई है वो सिर्फ मिल्क कॉर्नफ्लेक्स ही, कैसे मैं एक एक नए नए आदमी से मिला, कैसे मैं उस कमरे में रहता था जहाँ इतना शोर रहता था, अकेले सो जाता था। As ordinary as it all appears, दिखने में तो ये सब बहुत ऑर्डिनरी दिखता है लेकिन ऑर्डिनरी ये सब है नहीं, मैंने बहुत स्ट्रगल किया है लाइफ में। There are times when it is beyond my imagination, और कभी-कभी ऐसा टाइम भी आ जाता है कि मैं इमेजिन भी नहीं कर सकता, कल्पना भी नहीं कर सकता कि लाइफ में इतनी आगे मैं कैसे बढ़ के आ गया हूँ।
So children, here we come to the end of this session. I hope आपको चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये चैप्टर थ्री पार्ट्स में था, part one, two and three. Do not forget to cover all the three parts. Also आप चाहें अगर यूट्यूब पे हमारे वीडियोस ना मिले तो आप वेबसाइट पे जाइए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा और यहाँ पे हॉर्नबिल का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे स्नैपशॉट्स का ऑप्शन दिया है। अगर आपको स्नैपशॉट्स के वीडियोस देखने तो आप उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके से लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जांपल फर्स्ट चैप्टर देखना है, उस पर क्लिक करिए एंड देन मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। और मेरे पास एक और गुड न्यूज़ है कि Magnet Brains ने अपना हिंदी चैनल स्टार्ट कर दिया है, तो do not forget to subscribe और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिए। And also do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost, not even charging a single penny from you, आप तक फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन घर तक पहुंचा रहे हैं। तो तब तक के लिए bye bye and take care.